नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है दोस्तों। आज की क्लास कुछ नए अंदाज में हो रही है। जी हाँ दोस्तों, अपन के जो सारे टॉपिक्स थे दोस्तों, वह टॉपिक्स मैंने भोजन और पोषण तो करवा दिया दोस्तों, विटामिन भी करवा दिया दोस्तों। आज अपन डायरेक्ट जो टॉपिक एग्जाम है दोस्तों, इन टॉपिक के कैसे क्वेश्चन बनते हैं वह क्वेश्चन सीरीज में आपके सामने लेकर उपस्थित हो रहा हूं दोस्तों। सेशन को शेयर करने से पहले दोस्तों एक वार्ड से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत कर रहा हूं दोस्तों कि भरोसा भगवान पर है तो जो लिखा है तकदीर में वही पाओगे। भरोसा भगवान पर है तो जो लिखा है तकदीर में वही पाओगे, लेकिन भरोसा दोस्तों खुद पर है तो भगवान वही लिखेगा जो आप चाहोगे। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, आज के क्वेश्चन सीरीज की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक है दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, आर्मी के लेवल का क्वेश्चन है और दोस्तों ये मैंने पढ़ा दिया आपको। ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक है दोस्तों। सबसे पहला ऑप्शन आपके सामने क्रिएट हो रहा है दोस्तों, उत्तर दीजिए साथ साथ दोस्तों। ऑप्शन पहला है ए ताप, बी जूल है, सी न्यूटन है, डी कोई नहीं है। तो दोस्तों सबसे पहले आप ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक की अगर कहीं भी बात आए तो दोस्तों आपको मैंने बताया था कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है, ऊर्जा कहलाती है। दोस्तों कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है, ऊर्जा कहलाती है। Doing capacity of work is called energy. दोस्तों कार्य करने की क्षमता ऊर्जा कहलाती है। तो दोस्तों यहाँ पर कार्य का मात्रक मैंने आपको बताया था जूल दोस्तों। जी हाँ बिल्कुल, जो बंदे बी ऑप्शन कर रहे हैं बिल्कुल उसका आंसर सही है दोस्तों। अब आपका उत्तर भी सही है दोस्तों। अब कुछ अलग दोस्तों इस ऑप्शन के बारे में भी बात करते हैं ताकि अपन के दो चार क्वेश्चन और सही हो जाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर पहला ताप दे रखा है, ताप किसी का मात्रक नहीं होता, लेकिन ताप खुद का मात्रक केल्विन होता है दोस्तों। सेंटीग्रेड में भी मापा जाता है, इसके अलावा फ़ारेनहाइट डिग्री में भी मापा जाता है। जूल अभी इसका उत्तर था ही दोस्तों। न्यूटन होता है दोस्तों बल का मात्रक। अगर आपके एग्जाम में कहीं भी बल का क्वेश्चन आ जाए दोस्तों तो बल का मात्रक न्यूटन लगा के आना है आपको। नेक्स्ट देखिए दूसरे क्वेश्चन पे नजर घुमाते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन आपके सामने क्रिएट हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पढ़िए आप सभी दोस्तों। भोजन करने का तरीका कहलाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको जो क्लास फर्स्ट हुई थी अपन की आर्मी के लिए लाइव क्लास दोस्तों, उसमें ये क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया था थ्योरी में कि भोजन करने का तरीका क्या कहलाता। अगर ऐसा आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए आर्मी की किसी भी ट्रेड के लिए तो दोस्तों आप क्या करके आओगे। बिल्कुल दोस्तों आपके सामने ऑप्शन क्रिएट हो रहा है। पहला पोषण है, दूसरा अवयव है, तीसरा तत्व है और चौथा है संतुलित भोजन। अब देखिए दोस्तों अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि भोजन करने का तरीका क्या कहलाता है तो आपको दोस्तों पोषण करके आना है। बिल्कुल आपका ऑप्शन पोषण क्या होगा दोस्तों, रेडी होगा। बिल्कुल दोस्तों आपका पोषण है जो बिल्कुल क्या होगा, राइट होगा दोस्तों। बिल्कुल सही आंसर है आपका पोषण। देखिए बिल्कुल दोस्तों पोषण बिल्कुल सही आंसर है। अगर अलग बात करें ऑप्शन की तो अवयव देखिए भोजन में मुख्य रूप से छह अवयव होते हैं और कुल सात अवयव मैंने आपको बताया था।
तत्व होता है एक ही प्रकार के परमाणु से निर्मित पदार्थ तत्व कहलाते हैं। संतुलित भोजन होता है एक ऐसा भोजन जिसमें भोजन के सभी पोषक तत्व उपस्थित हो, यानी एक ऐसा भोजन जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, जल, खाद्य रेशे सभी हो, वो कहलाता है दोस्तों संतुलित भोजन। ठीक है, अब देखिए आगे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे नजर घुमाते हैं दोस्तों। इसका उत्तर ए सही था बिल्कुल दोस्तों। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि निम्न में से वृत्त मात्रिक पोषक तत्व है दोस्तों। निम्न में से वृत्त मात्रिक पोषक तत्व, देखिए याद कीजिए लाला, अपन ने पोषक तत्व दो टाइप से पढ़े थे, एक तो था सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व और एक वृत्त मात्रिक पोषक तत्व। तो यहाँ पर देखिए वृत्त मात्रिक पोषक तत्वों की बात हो रही है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन पहला आ रहा आपके सामने, देखिए दोस्तों कार्बोहाइड्रेट, दूसरा वसा, तीसरा प्रोटीन और चौथा सभी। तो देखिए वृत्त मात्रिक पोषक तत्व तीन थे, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, ये तीनों दोस्तों बिल्कुल सही है। और नीचे ऑप्शन आ रहा आपका दोस्तों सभी, और सभी है वो बिल्कुल ही सही है, यानी इसका ऑप्शन है वो दोस्तों डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चार पे प्रकाश डालते हैं। देखिए दोस्तों सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व है। अब की बार देखिए यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है कि अब की बार पूछा आपको सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व है, यानी आपके जो ऑप्शन क्रिएट हो रहे हैं इनमें चारों में से सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व कौन सा है। पहला कार्बोहाइड्रेट, दूसरा वसा, तीसरा खनिज लवण, चौथा प्रोटीन। तो देखिए दोस्तों हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज़रूरी है, अधिक होती है दोस्तों। खनिज लवण की मात्रा भी क्या होती है दोस्तों, अधिक होती है। प्रोटीन की भी क्या होती है, अधिक होती है। सॉरी खनिज लवण की दोस्तों मात्रा क्या होती है, कम होती है। कार्बोहाइड्रेट की, वसा की और प्रोटीन की मात्रा तो बहुत ज़्यादा चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये हमारे शरीर में क्या प्रदान करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। ठीक है, लेकिन दोस्तों खनिज लवण है वो है सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व। तो आपका ऑप्शन सी है वो दोस्तों बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन सी है दोस्तों बिल्कुल सही आंसर है। खनिज लवण आपका बिल्कुल सही उत्तर रहेगा, बिल्कुल खनिज लवण आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट देखिए पांचवा क्वेश्चन दोस्तों, कमेंट मारी पांचवा क्वेश्चन का आप उत्तर क्या कर रहे हैं दोस्तों। देखिए मैं इसको स्क्रॉल करके थोड़ा छोटा कर रहा हूं। कार्बोहाइड्रेट किन तत्वों से मिलकर बना होता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। कार्बोहाइड्रेट जो तत्व है किन तत्वों से मिलकर बना होता है दोस्तों। ऑप्शन ए आपके सामने क्रिएट हो रहा है कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, दूसरा कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, तीसरा नाइट्रोजन डाल दिया, चौथा मैंने O2 डाल दिया ऑक्सीजन। अब देखिए आपके सामने ऑप्शन है कि कार्बोहाइड्रेट है इसका निर्माण किन किन तत्वों से मिलकर बना होता है। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, डबल स्टार भी आप इस क्वेश्चन पे मार सकते हो दोस्तों।
बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर आपका उत्तर दोस्तों, जो बंदा ए ऑप्शन कर रहा है उसका ये उत्तर बिल्कुल ही सही है। बिल्कुल दोस्तों सी एच ओ ये जो ऑप्शन आप लगा रहे हो, कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये आपका बिल्कुल ही सही आंसर है दोस्तों। ऑप्शन ए को लॉक कर दिया जाए, ऑप्शन ए को दोस्तों यहाँ आप लॉक कर सकते हो, बिल्कुल सही है दोस्तों, बिल्कुल ऑप्शन ए है वो आपका सही उत्तर माना जाएगा। और दोस्तों अगर यहाँ बात करें सी एच ओ और एन, तो ये दोस्तों वसा में पाए जाते हैं। किस में पाए जाते हैं दोस्तों? वसा में पाए, सॉरी दोस्तों ये प्रोटीन में पाए जाते हैं, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, कार्बोहाइड्रेट का सूत्र है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर छः है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाएगा दोस्तों, ठीक है। पहला ऑप्शन आपके सामने क्रिएट हो रहा है N A C L sodium chloride, दूसरा सी ए सी ओ थ्री, ठीक है, काको थ्री का कैल्शियम कार्बोनेट, और तीसरा ऑप्शन आ रहा है C N H two N O N, C N H two N O N, और चौथा है सी सिक्स एस बारह ओ सिक्स। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया दोस्तों, आपके सामने क्वेश्चन ये पूछा गया है कि कार्बोहाइड्रेट का क्या बताना है, सूत्र बताना है, ठीक है, फॉर्मूला बताना है कार्बोहाइड्रेट का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर देखिए आपके सामने जो ऑप्शन दोस्तों सी क्रिएट हो रहा हो, बिल्कुल इस का राइट आंसर रहेगा दोस्तों सी ऑप्शन है, C N H two N O N है वो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का क्या होता है, सूत्र होता है। बिल्कुल दोस्तों C N H two N O N है, ये दोस्तों किसका सूत्र है, कार्बोहाइड्रेट का सूत्र है। अब देखिए दोस्तों अदर ऑप्शन पे भी नजर डालते हैं, क्योंकि तीन चार क्वेश्चन और तैयार होंगे। एन ए सी एल किसका सूत्र है दोस्तों, तो ये साधारण नमक का सूत्र होता है, सोडियम क्लोराइड। अगर आपके एग्जाम में कभी क्वेश्चन आ जाता है नमक का सूत्र बताओ, तो sodium chloride. C A C O three किसका होता है, ये कैल्शियम कार्बोनेट का होता है दोस्तों। जो खड़िया पत्थर आता है उसका सूत्र क्या होता है, सी ए सी ओ थ्री, इसको बोलते हैं प्यार से दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट। क्या बोलते हैं दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट। और C N S two N O N, ये तो दोस्तों आपका कार्बोहाइड्रेट का ऑप्शन अभी सही हुआ वही है दोस्तों। और सी सी सिक्स एस बारह ओ सिक्स, ठीक है, याद कीजिए दोस्तों मैंने कहा था महेंद्र सिंह धोनी बल्लेबाजी करने के लिए आ रहे हैं दोस्तों, एक छक्का तो ऑफ साइड में लगाया, एक छक्का तो ऑफ साइड में, एक छक्का ऑन साइड में, ठीक है। और कितने छक्के मारे दोस्तों, दो छक्के मारे, योग कितना हो गया, बारह हो गया। ऐसे याद कर लेना दोस्तों। ये सूत्र किसका, ग्लूकोज का, मतलब महेंद्र सिंह धोनी क्या करके आ रहे थे दोस्तों, ग्लूकोज पी के आ रहे थे, तुरंत ऊर्जा मिल रही थी और आते ही धूम धड़ाम करके दो छक्के मार दिए, एक छक्का ऑफ साइड से, एक छक्का ऑन साइड से, दो छक्कों का योग हो गया बारह, ठीक है। तो दोस्तों जब भी आपके सी सिक्स एस बारह ओ सिक्स आए और ये इंपॉर्टेंट भी है, आता भी है प्राय दोस्तों, तो आप ग्लूकोज को याद करना दोस्तों। ग्लूकोज एक ऐसा पोषक तत्व है जिससे वो मिलती है, क्या मिलती है लाला, तुरंत ऊर्जा मिलती है। क्वेश्चन नंबर छः आपके उम्मीद करता हूं हो गए हैं दोस्तों। क्लास को लाइक कीजिए, अपने मित्रों के साथ शेयर अवश्य कीजिए। बिल्कुल दोस्तों।
जो मैंने कहा था वही कर रहा हूं दोस्तों कि पहले मैं पूरी थ्योरी कराऊंगा, थ्योरी के बाद ऐसे क्वेश्चन लाऊंगा ताकि आपका कोई भी दोस्तों कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। कुछ भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं दोस्तों, मुझ पे छोड़ दीजिए, बस आपको रेगुलर नियमित रूप से अध्ययन करना है। हमारे शरीर में तुरंत ऊर्जा किस पोषक तत्व से मिलती है? अभी मैंने दोस्तों बात की थी कि हमारे शरीर में तुरंत ऊर्जा की अगर बात करें कि किस पोषक तत्व से मिलती है, ऑप्शन ए आपके सामने प्रकट हो रहा है खनिज लवण, बी वसा, सी कार्बोहाइड्रेट, डी प्रोटीन। अगर तुरंत ऊर्जा की बात करें दोस्तों, सबसे अधिक ऊर्जा तो मिलती है वैसे दोस्तों वसा से मिलती है, लेकिन दोस्तों तुरंत ऊर्जा की अगर बात करें, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए तो दोस्तों आपको कार्बोहाइड्रेट को याद करना है। किसको याद करना है? कार्बोहाइड्रेट को याद करना है। ऑप्शन सी को लॉक कर दिया जाए, option C is right answer दोस्तों। बिल्कुल सबसे ज़्यादा तुरंत ऊर्जा क्या मिलेगी? कार्बोहाइड्रेट से, क्योंकि दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का जो विघटन है, भोजन का पाचन है, वो थोड़ा क्या होता है, जल्दी होता है और जल्दी टूट के ये क्या हो जाता है, ग्लूकोज में बदल जाता है, जिससे क्या होता है, तुरंत ऊर्जा मिलती है। आपको पता है ग्लूकोज से तुरंत ऊर्जा मिलती है। अभी मैंने बताया था दोस्तों धोनी ने सिक्सर लगाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ पे दोस्तों विचार करते हैं। आठवां क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, खतरनाक क्वेश्चन है दोस्तों, आर्मी की दृष्टि से दोस्तों बिल्कुल ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और दो सौ डॉलर का क्वेश्चन है ये देखिए। बिल्कुल दोस्तों नेक्स्ट देखिए बात करते हैं, हमारे शरीर में प्रतिदिन कितनी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट आवश्यक है। हमारे शरीर में प्रतिदिन कितनी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट आवश्यक है दोस्तों, कि पहला ऑप्शन आ रहा है दोस्तों 370 ग्राम, बी आ रहा 15 माइक्रोग्राम, सी आ रहा है 350 ग्राम और डी आ रहा है 4 किलो कैलोरी दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए अगर आपके ऑप्शन में देखिए हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट बोला तो पता है दोस्तों कार्बोहाइड्रेट से क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तो ऊर्जा अगर लेनी है तो कुछ तो ग्रहण करना ही पड़ेगा, खाली माइक्रोग्राम से कुछ नहीं होगा। 15 माइक्रोग्राम बहुत सूक्ष्म राशि, ऑप्शन देखते ही कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, 370 ग्राम ये भी नहीं है, तो यहाँ पर देखिए 350 ग्राम आपका ऑप्शन है, बिल्कुल सही रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। ऑप्शन सी को लॉक कर दिया जाए। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों विचार करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 9 कुछ इस प्रकार से, तुरंत ऊर्जा की प्राप्ति में किस पोषक तत्व से मिलती है, यानी हमारे शरीर में तुरंत ऊर्जा लेनी है तो कौन सा पोषक तत्व को लेना है दोस्तों। तो तुरंत अगर ऊर्जा की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर तुरंत ऊर्जा आपका ऑप्शन ए वसा है, बी जल है, सी विटामिन है दोस्तों और डी है कार्बोहाइड्रेट दोस्तों। तो अगर तुरंत ऊर्जा आपको लेनी है दोस्तों तो यहाँ पर आपको डी ऑप्शन सही करना पड़ेगा, कार्बोहाइड्रेट ग्रहण करो दोस्तों, तुरंत ऊर्जा आएगी क्योंकि उसमें ग्लूकोज प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने कुछ इस प्रकार से है, कार्बोहाइड्रेट की कमी से रोग कौन सा होता है। देखिए कार्बोहाइड्रेट की कमी से रोग होता है, मैंने कहा था कार्बोहाइड्रेट की कमी से एकमात्र बीमारी होती है दोस्तों। बिल्कुल ऑप्शन मारी दोस्तों, पहला क्वाशियोरकोर, पहला क्वाशियोरकोर, दूसरा हाइपोग्लाइसीमिया, तीसरा यहाँ पर दोस्तों गलगंड और चौथा मोटापा। देखिए दोस्तों क्वाशियोरकोर एक ऐसी बीमारी जो प्रोटीन से होती थी दोस्तों। गलगंड दोस्तों ये हमारे शरीर में आयोडीन की कमी से होता है और मोटापा वसा से होता है, तो तीन ऑप्शन तो है ही नहीं दोस्तों। हाइपोग्लाइसीमिया है वो बिल्कुल राइट आंसर है। ये एकमात्र ऐसी बीमारी है जो दोस्तों भोजन में कार्बोहाइड्रेट की कमी से होती है। आपका ऑप्शन इस प्रश्न के लिए बी रहेगा। लेकिन दोस्तों इन क्वेश्चन को भी समझते हैं कि क्वाशियोरकोर किसकी वजह से होता है। तो दोस्तों हमारे शरीर में अगर दोस्तों प्रोटीन की कमी हो जाए, लंबे समय तक प्रोटीन की कमी हो जाए तो क्वाशियोरकोर रोग होता है बच्चों में, जिससे दोस्तों बच्चों का पेट फूल जा फूल जाता है दोस्तों, हड्डियां दुर्बल और पतली हो जाती है और कमजोरी आ जाती है शरीर में। ये होता है क्वाशियोरकोर रोग। एक इसके साथ दोस्तों प्रोटीन भी सॉरी मैरास्मस रोग भी होता है। गलगंड रोग की बात करें तो भोजन में दोस्तों आयोडीन की कमी से होता है, इसलिए दोस्तों नमक है यानी एन ए सी एल है उसको आयोडीन युक्त ग्रहण करना चाहिए ताकि गलगंड रोग नहीं हो दोस्तों। मोटापा है, ऑब्सिविटी, ये दोस्तों अत्यधिक वसा युक्त आप खाद्य पदार्थों का सेवन करें तो मोटापा होगा। तो आपका दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट की कमी से कौन सा रोग होता है, तो आपको यहाँ पर हाइपोग्लाइसीमिया बिल्कुल राइट आंसर करके आना है दोस्तों। हाइपोग्लाइसीमिया बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन पर बात करते हैं, सबसे मीठी प्राकृतिक शर्करा, खतरनाक स्पेशल क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों इस सीरीज का, अच्छा क्वेश्चन है आपके सामने दोस्तों, डबल स्टार तो बनता ही यार, ठीक है। तो सबसे मीठी प्राकृतिक शर्करा है सुक्रोज, फ्रुक्टोज, लैक्टोज और गुड़ दोस्तों। यहाँ पर चार ऑप्शन क्रिएट हो रहे हैं दोस्तों, उसमें दोस्तों फ्रुक्टोज है वो सबसे मीठी प्राकृतिक शर्करा दोस्तों, फ्रुक्टोज सबसे मीठी प्राकृतिक शर्करा है और ये लाला शहद में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है लाला? शहद में पाई जाती है दोस्तों। आगे लैक्टोज की बात करें तो दोस्तों ये दूध में पाई जाने वाली शर्करा है दोस्तों, बिल्कुल। और सुक्रोज है जो सामान्य शर्करा होती है। कोई बात करे कि शक्कर का सूत्र बताओ, मूड हो गया है तो सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, क्या होता है लाला? सी बारह एच बाईस गो ओ ग्यारह, ये किसका सूत्र है? शक्कर का सूत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से, चना व जौ में कौन सी शर्करा पाई जाती है? क्वेश्चन मैंने कराया है दोस्तों कि चना व जौ आप खाओ दोस्तों, याद कीजिए मैंने कहा था बियर के पानी में क्या होता है दोस्तों, जौ होता है, और दोस्तों उसमें शर्करा कौन सी पाई जाती है दोस्तों? तो यहाँ पर देखिए फ्रुक्टोज, माल्टोज, स्टार्च सभी गलत है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों यहाँ पर माल्टोज आपकी बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, ऑप्शन बी को लॉक कर दिया जाए, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से है दोस्तों कि लैक्टोज शर्करा किसमें पाई जाती है। बिल्कुल दोस्तों लैक्टोज शर्करा किसमें पाई जाती है, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों बिल्कुल। यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपको दिखाते हैं, पहला दूध है दोस्तों, दूसरा गुड़, तीसरा गन्ना, चौथा शहद। दोस्तों यहाँ पर लैक्टोज शर्करा की बात हो रही है। जी हाँ दोस्तों आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है, क्योंकि दोस्तों दूध में एक अम्ल पाया जाता है जिसका नाम है लैक्टिक अम्ल। क्या है दोस्तों? लैक्टिक अम्ल। और ये जो दोस्तों लैक्टिक अम्ल है इस दोस्तों दूध में लैक्टिक अम्ल के साथ एक लैक्टोबैसिलस जीवाणु भी पाया जाता है। क्या पाया जाता है? लैक्टोबैसिलस जीवाणु पाया जाता है। और इस लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण ही दोस्तों क्या होता है, दूध दही में रूपांतरित होता है। दूध का दही में बनना दोस्तों किस जीवाणु के कारण होता है? आपके क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि दूध जो दही में बनता है दोस्तों वो किस जीवाणु के कारण होता है दोस्तों, उस जीवाणु का नाम है दोस्तों लैक्टोबैसिलस। देखिए दोस्तों आजकल आप कुछ कॉमेडी जैसे कई प्रकार के ये दोस्तों आप नॉर्मल देखते होंगे पोस्टर दोस्तों कि हमारे यहाँ दूध से दही में बदलने वाले जीवाणु को जीवाणु नहीं जावण कहा जाता है दोस्तों। ऐसे आप कभी-कभी सुनते हो मजाक वाले कि दूध जो दही में बदलता है उसको जीवाणु नहीं क्या बोलते हैं, जावण बोलते हैं। तो दोस्तों जावण हमारे मारवाड़ी में बोलते हैं, लेकिन यहाँ अपन को अगर ऐसे कभी भी क्वेश्चन आ जाए कि दूध दही में बदलता है वो होता है लैक्टोबैसिलस जीवाणु। कैसा जीवाणु डाला हूँ? लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस आपको याद करना है। और इस क्वेश्चन का आपका उत्तर कि लैक्टोज जो शर्करा वो किसमें पाई जाती है, लैक्टोज दूध में पाई जाती है दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगर मैं बात करूं शहद में फ्रुक्टोज शर्करा हो गई दोस्तों, गन्ने में माल्टोज होती है, गन्ने को माल्टा ही कहते हैं दोस्तों, और गन्ने में माल्टोज शर्करा होती है दोस्तों। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने, सबसे ज़्यादा ऊर्जा किस पोषक तत्व से मिलती है? अब ये क्वेश्चन यहाँ ऐसे नहीं है कि भाई तुरंत ऊर्जा किससे मिलती है, यहाँ पर क्वेश्चन ये क्रिएट हो रहा है कि सबसे ज़्यादा ऊर्जा किससे मिलती है, कौन से पोषक तत्व से मिलती है। देखिए ऊर्जा तीनों से मिलती है, ये तीनों पोषक तत्वों से ऊर्जा मिलती है ये, और ये व्रत मात्रिक पोषक तत्व दोस्तों, ये मैं बार बार पंद्रह बार यहाँ गीत गा चुका हूँ, पहले कह रहा हूँ दोस्तों कि ये व्रत मात्रिक पोषक तत्व है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा तीनों व्रत मात्रिक पोषक तत्व है, और तीनों से क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है दोस्तों, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है कि सबसे ज़्यादा दोस्तों, तो सबसे ज़्यादा वसा से मिलती है दोस्तों। याद कीजिए 9.1 से 9.3 किलो कैलोरी मैंने बताया था दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट से 4.0 कैलोरी और प्रोटीन से 4.1 कैलोरी, तो इसका मतलब ज़्यादा किसमें हुई दोस्तों, 9.1 से 9.3 किलो कैलोरी। ऑप्शन सी है बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन डी सूक्ष्म मात्रिक पोषक तत्व व्रत मात्रिक है भी नहीं दोस्तों। बिल्कुल अगर आपको ये क्वेश्चन आ जाए कि तुरंत ऊर्जा किससे मिलती तो कार्बोहाइड्रेट से मिलती है दोस्तों। लेकिन यहाँ अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया कि सबसे अधिक ऊर्जा किससे मिलती है, वसा से, और सबसे कम ऊर्जा की बात करें किससे मिलती है दोस्तों, तो सबसे कम ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट से मिलती है। हालांकि कोई खास डिफरेंस नहीं है कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन से, लेकिन दोस्तों पॉइंट वन का अंतर तो अंतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रोटीन की खोज करता। अच्छा क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने, देखिए क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही अच्छा है। प्रोटीन के खोजकर्ता कौन है? देखिए दोस्तों भोजन में जो एक पोषक तत्व पाया जाता प्रोटीन, उसके खोजकर्ता का जिक्र हो रहा है। सी फंक का नाम आ रहा, मुल्डर का आ रहा, जे जे थॉम्सन का आ रहा दोस्तों, ऑप्शन डी हॉपकिंस का आ रहा दोस्तों। तो यहाँ प्रोटीन के खोजकर्ता देखिए सी फंक, देखिए सी फंक तो विटामिन शब्द सी फंक ने दिया था दोस्तों, विटामिन शब्द सी फंक ने दिया था। जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन के खोज करता थे, हॉपकिंस थे विटामिन के खोजकर्ता। विटामिन नाम सी फंक ने दिया, विटामिन के खोजकर्ता कौन से दोस्तों? हॉपकिंस थे। लेकिन यहाँ अपन के प्रोटीन की बात हुई लाला, इसलिए प्रोटीन का जो उत्तर रहेगा मुल्डर रहेगा। बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल ही सटीक और सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार से है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन इस सीरीज का। बॉडी बिल्डिंग एलिमेंट से विख्यात है दोस्तों, कौन सा तत्व बॉडी बिल्डिंग एलिमेंट से विख्यात है दोस्तों? हमारे बॉडी की बिल्डिंग एलिमेंट मतलब क्या करता है, हमारे शरीर की मरम्मत करता है, निर्माण करता है, टूटी फूटी हड्डियों से सुरक्षा करने वाला तत्व वही दोस्तों। बिल्कुल पहला ऑप्शन प्रोटीन है, वो राइट आंसर है दोस्तों, आगे जाने की भी जरूरत नहीं रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों विचार करते हैं कि सबसे ज्यादा प्रोटीन किस में पाई जाती है। अच्छा क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा प्रोटीन किस में पाई जाती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे ज्यादा प्रोटीन किस में पाई जाती है दोस्तों? तो यहाँ अगर बात करें दोस्तों, पहला ऑप्शन ए स्पाइरुलिन शैवाल, स्पाइरुलिन शैवाल, बी ऑप्शन सोयाबीन, सी अंडा और डी दूध है। तो सबसे ज्यादा प्रोटीन की बात हो रही है स्पाइरुलिना शैवाल, दूसरा सोयाबीन, तीसरा अंडा और चौथा दूध। मैंने दोस्तों यहाँ कहा था कि अगर आप दोस्तों ऐसा क्वेश्चन आए कि सबसे ज्यादा प्रोटीन किस में पाई जाती है दोस्तों, तो यहाँ पर आप अगर स्पाइरुलिन शैवाल को सोयाबीन के साथ देखते हो तो दोस्तों आपको स्पाइरुलिन शैवाल को ही करना है, क्योंकि दोस्तों एक एकमात्र ऐसी शैवाल है जिसमें पैंसठ परसेंट प्रोटीन पाई जाती है। देखिए एक ऐसी शैवाल है जिसमें पैंसठ परसेंट प्रोटीन पाई जाती है दोस्तों। और मैंने ये भी बताया था दोस्तों कि ये जो दोस्तों सांभर झील है, जो राजस्थान की सांभर झील है दोस्तों, उस सांभर झील जो नमक उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, उस क्यारियों के ऊपर क्या होता है दोस्तों, जैसे ये क्यारी बनाई है नमक के लिए, तो दोस्तों जो नील आएगी ऊपर हरे रंग की जो काई आएगी उसको बोला जाता है शैवाल। और इस शैवाल में एक दोस्तों शैवाल की प्रजाति पाई जाती है स्पाइरुलिन, और स्पाइरुलिन शैवाल में क्या होती है, प्रोटीन बहुत ज़्यादा होती है, पैंसठ परसेंट होती है। और इसका उपयोग कौन करते हैं दोस्तों, याद कीजिए मैंने बताया था आपको क्लास में, अंतरिक्ष यात्री भोजन के रूप में करते हैं ताकि उनको क्या हो, लंबे समय तक दोस्तों एनर्जी बनी रहे, ठीक है। इसलिए दोस्तों ये इसका उपयोग कौन करते हैं, स्पाइरुलिन शैवाल खाने में करते हैं, ठीक है। किस सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अगर ये ऑप्शन नहीं होता है दोस्तों तो आपको सोयाबीन को लिखना दोस्तों, सोयाबीन में 40 से 42 परसेंट पाई जाती है दोस्तों, अंडे में बहुत कम होती है, 10 परसेंट होती है दोस्तों। तो ये ध्यान रखना। यहाँ जो ऑप्शन है, यहाँ ऑप्शन में क्या है कि स्पाइरुलिन शैवाल और सोयाबीन दोनों दे रखे हैं। जब दो चीज़ साथ आ जाए तो आप दोस्तों ऊपर वाले को वरीयता दोगे, क्योंकि यहाँ पैंसठ परसेंट है, यहाँ ज़्यादा है। अगर ये नहीं होता तो फिर आपको सोयाबीन लगाना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों अंडे से तो क्या है, सोयाबीन भी बेहतर है, ठीक है दोस्तों। मैंने वहाँ कहा था संडे हो या मंडे, रोज खाओ अंडे। तो यहाँ खास अंडों से कुछ नहीं मिलने वाला, दस परसेंट प्रोटीन है। लेकिन लालो अंडों में दोस्तों कैल्शियम भरपूर मात्रा में, दूध में भी कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हड्डियों और दांतों को क्या बनाता है, मजबूत बनाता है। इसलिए अपनी अपनी जगह पर सब क्या है दोस्तों, बेहतर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस दोस्तों आपके सामने प्रकट हो रहा है, सोयाबीन में कितना प्रोटीन पाया जाता है। ऊपर मैंने बता दिया। वैसे दोस्तों आपको समझदार विद्यार्थी को इशारा काफी होता है। अब भी यहाँ ये कोई क्वेश्चन का उत्तर नहीं दे पा रहा तो दोस्तों उसको भगवान ही बचा सकता है। देखिए यहाँ देखिए ऑप्शन सोयाबीन में कितना प्रोटीन पाया जाता है, अभी मैंने बताया दोस्तों चालीस से बयालीस परसेंट। बिल्कुल दोस्तों आपका ऑप्शन है दोस्तों ये है, वो बिल्कुल ही राइट आंसर है। चालीस से बयालीस परसेंट आपका ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, सही होगा। इसको दोस्तों लॉक कर दिया जाए, बिल्कुल लॉक कर दिया मैंने। यहाँ पर देखिए आगे जाने की भी जरूरत नहीं है। सोयाबीन में कितना प्रोटीन है, चालीस से बयालीस परसेंट दोस्तों। वैसे दोस्तों यहाँ पर निन्यानवे परसेंट है, लेकिन निन्यानवे परसेंट किसी में नहीं है, आप खुद देखते हो, बाकी सारे ऑप्शन कट रहे हैं। सबसे ज़्यादा ये है तो यहाँ यही आएगा दोस्तों। बिल्कुल नेक्स्ट, प्रोटीन से कितनी ऊर्जा मिलती है, अच्छा खासा क्वेश्चन है दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों कितने का, तीन सौ एक डॉलर का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। एग्जाम की दृष्टि से आपका एक क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसको दोस्तों डबल स्टार मारेंगे आप दोस्तों। प्रोटीन में कितनी ऊर्जा मिलती है दोस्तों, तो यहाँ पर वन ऑप्शन क्रिएट हो रहा है चार पॉइंट जीरो किलो कैलोरी। के सी एल का लाला मतलब होता है किलो कैलोरी दोस्तों, भोले मत बनना इतने। आगे बी का चार पॉइंट एक किलो कैलोरी, नौ पॉइंट एक किलो कैलोरी और पाँच किलोग्राम। पाँच किलोग्राम हो जाए तो मजा आ जाए दोस्तों, इतनी तो हो ही नहीं सकती। ठीक है सर, भोले तो ऑप्शन दे दिया आपको। ठीक है, तो यहाँ पर चार पॉइंट जीरो किलो कैलोरी दोस्तों किस में होती है, कार्बोहाइड्रेट में होती है लाला। और चार पॉइंट एक किलो कैलोरी वो किस में होती है दोस्तों, प्रोटीन में होती है। किस में होती है दोस्तों, प्रोटीन में होती है। तो आपका ऑप्शन है बी है वो बिल्कुल सही है, चार पॉइंट एक किलो कैलोरी बिल्कुल सही है दोस्तों। नौ पॉइंट एक किलो कैलोरी का ऑप्शन आए तो वसा को ठोक के आना है दोस्तों। ठीक है, तो ये कार्बोहाइड्रेट, ये प्रोटीन, ये वसा। अपन को क्वेश्चन क्या पूछा दोस्तों, प्रोटीन, तो यहाँ पर चार पॉइंट एक किलो कैलोरी बिल्कुल सही है दोस्तों। यहाँ पर आपके कई सारे क्वेश्चन में पास में साथ में तैयार कर रहा हूँ दोस्तों, चौबीस पच्चीस क्वेश्चन का सेट है। तो दोस्तों यहाँ पर आप मान के चलो कि बीस क्वेश्चन और बता दूंगा मैं। अब देखिए एक अच्छा क्वेश्चन आ रहा है कि टूट फूट के मरम्मत में कौन सा पोषक तत्व आवश्यक है। पहली बात तो टूट फूट होने क्यों देते हो लालो, इधर उधर आप तो कूदते हो, फिर बोलते हो साल टूट टूट हो गई, लेकिन क्या करें यार, सांसारिक मोह माया है, इधर उधर काम काज करना पड़ता है और कभी कभार हड़बड़ाहट में क्या हो जाती है, कुछ हड्डियां सत विकसित हो जाती है, ठीक है, घाव हो जाते हैं। तो देखिए टूट फूट की अगर बात आए तो देखिए मैंने कहा था एक बॉडी बिल्डिंग एलिमेंट पहले क्वेश्चन कर चुके हैं। तो यहाँ देखिए पहला ऑप्शन आ रहा वसा, वसा नहीं है लाला, बस विटामिन सी भी नहीं है, प्रोटीन हो सकता है, लैक्टोज भी नहीं है, हो सकता है क्या होगा सर, बिल्कुल प्रोटीन सही है। ठीक है, बॉडी बिल्डिंग एलिमेंट किसको कहते हैं लाला, प्रोटीन को ही कहते हैं दोस्तों। बिल्कुल प्रोटीन आपका जो ऑप्शन है वो बिल्कुल क्या है, सही है दोस्तों, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। कोई विटामिन सी की बात करें, विटामिन सी घावों को भरता है लेकिन दोस्तों मरम्मत नहीं करता है।
ठीक है, बाकी कोई भी जिसकी हैसियत नहीं है दोस्तों घावों को भर दें, ठीक है, क्योंकि घाव तो हमारे रग रग में बचे हैं दोस्तों। बाईस नंबर क्वेश्चन अच्छा खासा क्वेश्चन है दोस्तों, इसको दो सौ उनसत्तर डॉलर का मानेंगे बिल्कुल दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। नाखून और सींगों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है दोस्तों? आपके जो नाखून है, मैं यहाँ मृत नाखून की बात करूंगा दोस्तों, जो दोस्तों मृत है आप नेल कट से काटते हो, और जो सींग है दोस्तों, बिल्कुल सींग दोस्तों, गायों के सींग, बकरियों के सींग, भेड़ों के सींग, सबके सींग, जो भी सींग है दोस्तों, सींगों के दोस्त सींगों में कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं ये बात हो रही दोस्तों। यहाँ क्रिएटिन, हिस्टोन, हीमोग्लोबिन, ओसिन आपके सामने ऑप्शन है। क्रिएटिन ऑप्शन बिल्कुल थोड़ा मेरी दोस्तों क्या लग रहा है दोस्तों, जाना पहचाना लग रहा है। क्रिएटिन ऑप्शन आप ठोक के आइए, बिल्कुल सही है दोस्तों। बी ऑप्शन हिस्टोनिन नहीं होगा, सी हीमोग्लोबिन रक्त में पाया जाता है, ओसिन दोस्तों नहीं है। आपका उत्तर ये बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर चौबीस दो, दोस्तों, दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? दोस्तों दूध में प्रोटीन की बात हो रही दोस्तों, यहाँ हीमोग्लोबिन तो दोस्तों रक्त में है, सुक्रोज तो शर्करा का नाम है, कैसीन बिल्कुल सही रहेगा दोस्तों, दूध में कैसीन प्रोटीन पाई जाती है दोस्तों, दूध में कैसीन प्रोटीन पाई जाती है। कौन सी प्रोटीन दोस्तों? कैसीन प्रोटीन बिल्कुल सही उत्तर रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आज के सीरीज का अंतिम क्वेश्चन दोस्तों, अत्यधिक सॉरी अंतिम नहीं दोस्तों, एक क्वेश्चन और है, अत्यधिक वसा के जमाव से कौन सी बीमारी होती है? देखिए पहले तो अच्छे खा पी के चर लिए, ध्यान नहीं रखा कि साहब घी ले आओ, दूध ले आओ, मक्खन ले आओ, पनीर ले आओ, जेली ले आओ, सब ले आओ, रसगुल्ले ले आओ, ठीक है। अब भाई साहब क्या है कि खा भी लिया और घूमने भी नहीं जा रहे कि घूमे कौन, ठीक है, बिस्तर ओढ़ के सो जाओ, कुर्सी पे लेट जाओ, और अब भाई साहब को क्या आ गया, मोटापा आ गया। तो अत्यधिक वसा के जमाव से एक बीमारी होती है लाला, उसका नाम है मोटापा। कैसा पा है लाला? मोटापा, बिल्कुल ऑप्शन ए सही है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं रहेगी दोस्तों। डायबिटीज तो शुगर रोग होता है दोस्तों, एथलीट फुट हाथी पाव होता है, चेचक चोटी माता होती है। यहाँ पर आपका कोई ऑप्शन सही नहीं, यही मैंने पढ़ाया था एकमात्र अभी तक तो रोगों में कि अत्यधिक वसा युक्त भोज्य पदार्थ आप ग्रहण करते हो दोस्तों, बहुत ज़्यादा मात्रा में घी तेल सब खाते हो दोस्तों, और आप घूमते घामते नहीं हो, व्यायाम नहीं करते हो दोस्तों, पसीना नहीं बहाते हो, तो आपको मोटापा शिकार कर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इस सीरीज का अंतिम क्वेश्चन, ढोल नगाड़ों के साथ स्वागत करते हैं। वसा जल में खाली जगह है, वसा जल में क्या है दोस्तों? घुलनशील है कि अघुलनशील है? पता है दोस्तों, पानी के ऊपर तेल डालोगे तो कब घुलने वाला, अघुलनशील है, ठीक है। इतने भोले है नहीं मेरे आर्मी के लाल, सब सही कर देंगे, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसी आशा के साथ आज की क्लास को विराम देते हैं। जय हिंद, जय वंदे मातरम।